नमस्कार, मैं amit bhobhia. दोस्तों, आपने इस हींग को तो जरूर देखा होगा और हींग के अंदर एक बहुत गजब की खुशबू होती है। जब भी आप हींग की खुशबू लेकर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि कितनी ज्यादा स्ट्रोंग होती है हींग। लेकिन क्या आपको मालूम है, भारत के हर किचन के अंदर इस्तेमाल होने वाली ये हींग पूरी की पूरी विदेश से हमें मंगवानी पड़ती है। भारत में इसके लिए ऑप्शन बहुत हैं, लेकिन अभी तक हम शायद इसके ऊपर काम नहीं कर पा रहे। तो कैसे इसकी खेती होती है उसके ऊपर हम समझेंगे और गवर्नमेंट इसके लिए क्या प्रयास कर रही है और आने वाले वक्त में भारत के किसानों के हिस्से में 100 मिलियन यूएस डॉलर कैसे ऐड हो सकता है अगर हमारे वैज्ञानिक सक्सेस हासिल कर गए तो। तो चलिए समझते हैं हींग कैसे बनती है, कैसे तैयार होती है। हींग भारत में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है और भारत के लगभग हर रसोई के अंदर आपको हींग मिल जाता है। और मजे की बात तो यह है कि 100 मिलियन डॉलर से भी ज्यादा का हींग हम एक साल में विदेश से मंगवा लेते हैं। तो इतने बड़े स्तर पर हम इसका इंपोर्ट करते हैं, इतनी ज्यादा मांग है, तो इसकी खेती के बारे में आपको जानना चाहिए। तो मैं वीडियो की शुरुआत करूं इससे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें और ऑल के ऊपर क्लिक कर लें और उसी के साथ मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लें और जिस भी खेती के बारे में आप जानना चाहते हैं वहां पर मुझे मैसेज कीजिए। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूं कि यह है हींग का पौधा। हींग का जो पौधा होता है इसके ऊपर हींग नहीं लगती, इसकी जड़ में लगती है। और जड़ में लगती इसका मतलब ये नहीं कि गाजर की तरह इसे उखाड़ लो, उसमें से भी निकालनी पड़ती है। जैसे आप लोग अफीम की खेती करते वक्त अफीम निकालते हैं, जो पौधा है इसकी जड़ के आसपास से आपको मिट्टी हटानी होती है और फिर इसकी जड़ पे एक कट लगाना होता है। जब आप उसकी जड़ के ऊपर एक कट लगा देंगे तो उसके अंदर से गोंद निकलेगा, तो ऐसा गोंद उसके अंदर से निकलेगा व्हाइट कलर का। उस गोंद को आपको इकट्ठा करना है, वो होती है प्योर हींग। उसके बाद उस हींग के अंदर जैसे स्टार्च है, ये गेहूं का आटा है, चावल का आटा है, गुड़ है, ये चीजें मिलाई जाती हैं। चाहे आप चावल का आटा मिला दीजिए, चाहे गुड़ मिला दीजिए, कोई भी चीज मिला दीजिए, यानी कि उसको डाइल्यूट करने के लिए। अब एक बूंद हींग भी आप नहीं ले सकते, इतनी मतलब उसके अंदर इतनी तासीर उसकी गर्म होती है कि एक बूंद भी बहुत ज्यादा हो जाती है। और आप जब उसमें सब्जी में डालते हैं तो एक चुटकी डाल दिया, एक आधा चम्मच डाल दिया, उस हिसाब से डालने के लिए, इसे डाइल्यूट करने के लिए, यानी इसकी मात्रा को कम करने के लिए इसके अंदर आटा मिलाया जाता है। फिर इसको सुखाया जाता है, इसके पेड़े बनाकर इनको सुखाया जाता है। फिर उन पेड़े जो होते हैं उन पेड़ों को जो है पीसा जाता है, वो सूख जाते हैं पूरे, और फिर उन्हें बेचा जाता है। तो भारत में हींग कुछ इस तरह से तैयार होता है। अब रही बात कि इसकी खेती भारत में हो सकती है क्या, तो फिलहाल इसकी खेती जो है वो Afghanistan, Iraq, Iran, Uzbekistan, Turkestan इन इलाकों में होती है। लेकिन हाँ, वहां पर होती है तो भारत में भी इसकी खेती हो सकती है। और अभी भारत का जो भारत सरकार है उसके जो कृषि अनुसंधान केंद्र है उन्होंने भी कई जगह पर हींग की खेती करनी शुरू की है। अभी तक उन्हें कोई बड़े अच्छे रिजल्ट तो नहीं मिले, लेकिन रिजल्ट मिलने में थोड़ा टाइम लगेगा। क्यों लगेगा? क्योंकि जो हींग का पौधा है ये लगभग पांच साल बाद आपको ये गोंद यानी हींग देनी जो है वो शुरू करता है जड़ के अंदर से। और जो इराक ईरान वहां पर होती है तो वहां पर इसके बहुत पौधे लगे होते हैं, उनमें से वो लोग थोड़ा-थोड़ा निकालते रहते हैं। अगर ये कामयाब होती है भारत में तो किसानों के लिए सबसे अच्छा वरदान होगा हींग। खैर दोस्तों, ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, और अफीम वाली वीडियो यहां पर आप दिखाई दे रही होगी, ये भी देखिएगा, और भी कई वीडियो हमारी नजर आ रही होंगी वो भी देखिएगा। देखते रहिए ABC india।